चैहिन दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल रिकी स्वील स्ट्रीम में आज इस व्लॉग में हम डिसकस करने वाले हैं स्टीम हैरिटेज स्पेशल ट्रेन जो की एकता नगर और एमदाबाद के बीच में चलती है क्या है इस ट्रेन के खास फीचर्स क्यों ये ट्रेन बनाई गई है किस चीज को कनेक्ट करती है सब हम इस व्लॉग में कवर करेंगे इस ट्रेन का इनेगुरेशन का बात करें तो 31st October 2023 को इस ट्रेन को Prime Minister श्री नरेंदर मोदी जी ने इनेगुरेट किया था एमदाबाद railway station से ये एमदाबाद से एकता नगर जाती है और एमदाबाद के लोगों को Statue of Unity जो की एकता नगर में है उसके साथ कनेक्ट करती है जैसे कि आपको पता होगा कि Statue of Unity पूरी दुनिया का सबसे बड़ा Statue है और एमदाबाद में International Airport है तो दूर दूर से लोग इस Statue को देखने आते हैं और एमदाबाद में लैंड करते हैं तो एमदाबाद से एवरी संड़े ये train सुबा 6 बजे निकलती है और 10 बजे ये train पहुंच जाती है एकता नगर जहां से आपको Buses या Car Facility मिल जाएगी Statue of Unity के लिए रात को ये train एकता नगर से चलती है साड़े 8 बजे के करीब और एमदाबाद पहुंचती है रात के 12 बजे ये train एक electric engine के थू हॉल की जाती है और push-pull technology पे चलती है इसके आगे भी एक engine है और पीछे भी एक electrical engine है बस इस engine को extreme locomotive की look दी गई है so that एक अच्छा experience रहे लोगों का जो travel कर रहे है Statue of Unity तक train के features की बात करें तो इसमें आपको panoramic windows मिलेंगी AC restaurant dining car मिलेंगी जिसमें 28 passengers बैठ सकते हैं एक time पे आपको two-seater sofa मिलेंगे natural white lighting मिलेंगी GPRS based public address system मिलेगा और जो luggage rack arrangement है इसमें जो की लोगों को सुमान रखना होता है तो वो आपको Tejas Express की तरह मिलेगा इस train के अगर current timings और fair की बात करें तो ये train एमदाबाद से सुबा 6 बचके 10 मिनट पे निकलती है और 11 अगर 10 बचे पहुँच जाती है तीन घंटे 40 मिनट लेती है ये train ट्रावल करने के लिए एमदाबाद to Church of Unity इस train के अंदर सिर्फ executive chair car है जो की विस्रडोम कोच लगी हुई है और उसका जो ticket है वो है 885 रुपीज तो 885 आपको एक side के जरनी के देने पड़ेंगे अगर आपको एमदाबाद से एक तनगर ट्रावल करना है रिटर्न पे ये train रात को साड़े आठ बजे एक तनगर से निकलती है और एमदाबाद रात के बाराँ बजे पहुँचाती है तो साड़े तीन घंटे लेती है और इसका price रिटर्न पे भी सेम है जो कि ये 885 रुपीस इस train की आउटर लाइवरी पे आपको lines बने दिखेंगे जो कि गुजरात के गिर फॉरेस्ट को रिप्रेजेंट करते है और वहाँ पे होने वाली जंगल सेफारी को रिप्रेजेंट करते है तो यह आप देख रहे हैं विस्टर डॉम कोच और उसके साथ में एक वैप 5 इंजन जिसको steam इंजन की shape दी गई है और इस train को heritage special train कहते है I hope आपको यह व्लॉग अच्छा लगा होगा informative लगा होगा और आप जल्द ही टिकेट बुक कराएंगे इस train में travel करने के लिए thanks for watching this vlog